Hello students, welcome to the channel Gyapan Academy. आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास टेंथ की केमिस्ट्री को पढ़ाने वाली हूँ, जिसका पहला चैप्टर है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। इंग्लिश में बोलते हैं केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। यह चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आपको इस चैप्टर में नई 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 चीज़ें सीखने को मिलेंगी और इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे और पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको जो फर्स्ट चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक पढ़ना है वो है रासायनिक अभिक्रिया यानी कि केमिकल रिएक्शन, और इसका मैं परिभाषा लिख दी हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। एक और बात मैं बता दूँ कि आपको इस परिभाषा को रटना नहीं है। अगर आप खुद रट लेंगे तो फिर एग्ज़ाम में आप खुद से जाकर एग्ज़ाम नहीं दे देंगे जो रटे हुए हैं। तो फिर टीचर किस लिए? टीचर आपको है समझाने के लिए। जो आप रट रहे हैं, जो परिभाषा को आप याद कर रहे हैं, उसको समझना भी ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप रटेंगे तो दो तीन दिन के लिए याद रहेगा, फिर आप भूल जाएंगे। अगर आप समझेंगे परिभाषा को तो वो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो चलिए हम रासायनिक अभिक्रिया को पहले समझते हैं, तब हम परिभाषा को देखेंगे। देखिए, आप अपने चारों तरफ अनेक प्रकार के बदलाव देखे होंगे। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल दूं, चावल से भात का बनना। अगर दूध को गर्मी के दिन में खुला छोड़ दिया जाए तो दूध से दही बन जाना। अगर लोहे को आर्द्र वायु में खुला छोड़ दिया जाए तो लोहे पर एक पतली परत लग जाती है जिसको बोलते हैं जंग लगना। तो लोहे पर जंग लगना। आप अपने घर में बहुत सारी प्रक्रिया परि, परिवर्तन देखे होंगे, जैसे कि खाना बनते समय खाना में यानी कि उस भोजन में बहुत सारे परिवर्तन होते हैं। तो ये जितने भी सारे परिवर्तन होते हैं वो होते हैं रासायनिक परिवर्तन। वो रासायनिक परिवर्तन रासायनिक बदलाव कहलाते हैं। और यही रासायनिक बदलाव, यही रासायनिक परिवर्तन रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है, केमिकल रिएक्शन कहते हैं। और जब रासायनिक अभिक्रिया होती है ना, तो जो नया पदार्थ बनता है रासायनिक अभिक्रिया से वो नए गुण वाला होता है। जैसे कि दूध से जब दही बनता है तो जो दही बनता है वो नया गुण वाला होता है, दूध से बिल्कुल अलग। दूध का स्वाद अलग होगा और दही का स्वाद अलग होगा, ठीक है। अब देखिए रासायनिक अभिक्रिया की अब परिभाषा को देखते हैं। परिभाषा है कि जब कोई पदार्थ अकेले ही या किसी अन्य पदार्थ से क्रिया करके भिन्न गुण वाले एक या अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है, तब वह प्रक्रिया रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। इसका मतलब ये हुआ कि जब पदार्थ अकेले हो या चाहे उस वो अकेले या उसके साथ कोई और हो, कोई और पदार्थ हो, जैसे कि दूध, दूध अकेले है, अकेले क्रिया करके दही बना रहा है, तो ये रासायनिक अभिक्रिया हो गई। लेकिन अगर हम चावल और पानी की बात करें तो ये दोनों एक साथ मिलकर अभिक्रिया कर कर भात बना रहा है, यानी कि भात बन रहा है। तो ये दोनों अभिक्रिया एक नहीं है, दो अभिक्रिया कर कर भात बन रहा है, तो ये भी एक रासायनिक अभिक्रिया है। फर्क सिर्फ इतना है कि जो दूध है वो अकेले है और चावल और पानी ये एक साथ मिलकर अभिक्रिया करके भात को बना रहे हैं। तो ये हो गई आपकी रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, अब हम देखिए देखिए आगे हम पढ़ते हैं। अब हम समझें कि अभिकारक क्या है और प्रतिफल क्या है। देखिए, जो हम चावल लिए हैं और पानी लिए हैं, ये दोनों एक साथ अभिक्रिया कर रही है ना, और ये अभिक्रिया कर कर हमको भात बना कर दे रही है। तो चावल और पानी ये दोनों हो गए अभिकारक, जो अभिक्रिया कर रहे हैं, यानी कि अभिक्रिया करने वाले कारक अभिकारक कहलाते हैं, जैसे कि चावल और पानी। दूध भी हो सकता है कारक, क्योंकि दूध भी अभिकारक हो सकता है क्योंकि ये अभिक्रिया कर रहा है। तो अभिक्रिया करने वाले कारक अभिकारक कहलाते हैं, जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं। अब प्रतिफल क्या है? ये जो अभिकारक होते हैं ये अभिक्रिया कर कर जब नए पदार्थ बनाते हैं, जैसे कि चावल और पानी अभिक्रिया कर कर भात बनाते हैं, तो ये जो भात बना है, नया पदार्थ बना है, उसको हम बोलते हैं प्रतिफल, प्रोडक्ट। ठीक है, तो अभिकारक जो हो गए रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को हम लोग अभिकारक रिएक्टेंट बोलते हैं, और उस अभिकारक के अभिक्रिया करने के पश्चात जो हमें मिलता है नया पदार्थ, उसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट, यानी कि प्रतिफल। ये आपको क्लियर हो गया। अब आपके चारों तरफ बहुत सारी क्रिया होती है, अभिक्रिया होती है, तो आप कैसे मालूम चलेगा कि वो जो अभिक्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया है? कुछ तो हिंट होना चाहिए ना कि हम कैसे पता चले कैसे पता चलेगा कि हमारे सामने जो क्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया है। तो देखिए, जो रासायनिक अभिक्रिया होती है ना, उसके पास कुछ विशेष विशेषताएं होती हैं, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया होती है तो उसमें कुछ विशेषताएं होती है कि वो बताती हैं कि ये जो अभिक्रिया हुई है रासायनिक अभिक्रिया है हुई है। तो मैं रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताओं को लिखती हूँ, तब मैं आपको समझाती हूँ कि जो रासायनिक अभिक्रिया होती है तो कैसे पता चलता है कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है। तो लिखेंगे हम रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताएं। रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताएं मैं एक एक कर कर लिख दे रही हूँ। पहला है रंग में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन। दूसरा है, तो मैं यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताओं को लिख दी हूँ, जिससे आपको पता चलेगा कि जो अभिक्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया है कि नहीं। ठीक है, तो पहला है रंग में परिवर्तन। अगर रंग में परिवर्तन होता है, कोई क्रिया हो रही है और उसमें रंग में परिवर्तन हो रहा है, तो उसको बोलेंगे कि ये जो क्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया है। जैसे कि मैं एग्जाम्पल दूं तो आप लाल कलर को और वाइट कलर को दोनों को एक साथ मिलाकर क्रिया कराएंगे तो जो नया नया जो रंग बनेगा वो बनेगा गुलाबी। देखिए, अगर हम लाल कलर को मिलाते हैं प्लस सफ़ेद कलर को मिलाते हैं, तो इन दोनों को मिलाने के बाद हमें जो नया रंग प्राप्त होगा वो मिलेगा गुलाबी। ठीक है, तो ये लाल और सफ़ेद जो अभिक्रिया में भाग ले लिए, यहाँ पर एक और बात जो इसके पहले मैं बोली थी वो भी समझा दे रही हूँ कि यहाँ पर लाल और सफ़ेद जो अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं, क्रिया कर रहे हैं, उसको बोल देंगे अभिकारक। ये दोनों क्या हो गए, अभिकारक हो गए। ठीक है, और इनकी अभिक्रिया करने के पश्चात जो हमें नया रंग मिला, नया पदार्थ मिला, उसको बोल देंगे हम प्रतिफल। ठीक है, तो ये हो गया। अगर रंग में परिवर्तन हो रहा है कोई क्रिया में तो उसको बोलेंगे हम रासायनिक अभिक्रिया। दूसरा है अवस्था में परिवर्तन। अगर अवस्था में, आप जानते हैं ना, तीन अवस्था होता है, ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैस अवस्था। इन तीनों अवस्था में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसको बोलेंगे कि ये जो अभिक्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया हुई है। जैसे कि पानी को अगर आप फ्रिज में रख देते हैं तो पानी तो द्रव है, जब आप उसको फ्रिज में रखेंगे तो वो बर्फ हो जाएगा, तो वो बर्फ क्या हो गया, ठोस हो गया, तो अवस्था में परिवर्तन हुआ, इसीलिए इसको बोलेंगे हम रासायनिक अभिक्रिया। अगला है ताप में परिवर्तन। अगर ताप में परिवर्तन हो रहा है, जैसे कि पानी का ही ली थी ना मैं एग्जाम्पल, तो अगर ताप में परिवर्तन हो रहा है तो उसको बोलेंगे कि वो जो अभिक्रिया हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया हुई है। अगला है गैस की उत्पत्ति। अगर कोई अभिक्रिया हो रही है उसमें गैस उत्पन्न हो रहा है तो उसको बोलेंगे ये अभिक्रिया जो हुई है वो रासायनिक अभिक्रिया। जैसे कि हम ही लोग ले लीजिए, हम लोग श्वसन करते हैं, गैस छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो ये जो श्वसन की प्रक्रिया है इसको, ये भी एक तरह का रासायनिक अभिक्रिया है, इसको भी बोल सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, अगला है अवक्षेप का बनना। अगर अवक्षेप बनता है, अवक्षेप मतलब क्या, छाछ। जैसे कि दूध को उबालते हैं तो उसके ऊपर जो छाछ होता है ना, उसी को बोलते हैं अवक्षेप। अगर कोई अभिक्रिया हो रही है उसमें अवक्षेप बन रहा है तो उसको बोलेंगे कि ये जो अभिक्रिया है वो रासायनिक अभिक्रिया है। ठीक है, इससे आप आसानी से पता लगा लेंगे कि जो आपके सामने अभिक्रिया हो रही है वो कौन सी अभिक्रिया है। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आया है तो एक और मैं अच्छा सा एग्जाम्पल देती हूँ जिससे आप आसानी से समझ जाएंगे। देखिए, रासायनिक अभिक्रिया का एक बहुत ही बड़ा विशेषता ये है कि जब अभिक्रिया हो जाती है, रासायनिक अभिक्रिया, पदार्थ नया गुण वाला पदार्थ बन जाता है, तो वो नया गुण वाला पदार्थ फिर वापस जिससे बना है वो पदार्थ नहीं बन सकता। जैसे कि मान लीजिए दूध से दही बना है तो दही से वापस दूध नहीं बन सकता। चाय बना है, उसमें चाय पत्ती चीनी पानी में डाले थे ना, चाय पत्ती चीनी, तो अगर हम उसको चाय बना दिए और चाय से हम फिर सोचे कि हम चाय पत्ती को अलग कर दे, चीनी को अलग कर दे, पानी को अलग कर दे, तो ये नहीं होगा। और रासायनिक अभिक्रिया में यही एक इम्पोर्टेंट विशेषता है कि वो जब अपना मूल रूप धारण कर लेता है पदार्थ, तो फिर वो अपने वापस अपनी अवस्था में, वापस अपनी स्थिति में नहीं आता है। ठीक है, ये हो गई आपकी रासायनिक अभिक्रिया की मूल विशेषता। ठीक है, अगर हम एग्जाम्पल ले एक और, मैं मिटा कर आपको समझा देती हूँ।
जैसे कि एग्जाम्पल ले, वो लोहा वाला जंग लगता है तो क्या होता है, एफ ई उसके साथ ऑक्सीजन अभिक्रिया करता है और उसके बाद जल होता है एच टू ओ, और ये जब अभिक्रिया करते हैं तो हमें क्या मिलता है, एक लोहे पर जंग, लोहे पर जंग लग जाता है, यानी कि जंग लगा हुआ लोहा मिलता है हमें। तो यहाँ पर मिलता है F E two O three, यानी कि आयरन ऑक्साइड मिलता है। लोहे को जब हम आर्द्र वायु में खुला छोड़ देते हैं तो उस पर उस टाइप का पड़ता है उस पर, और उस पर एच टू ओ भी पड़ता है और वायु के साथ वो अभिक्रिया करता है, यानी कि ऑक्सीजन और जल के साथ अभिक्रिया करके लोहा क्या बनाता है, आयरन ऑक्साइड बनाता है, जिसको हम बोलते हैं कि लोहे पर जंग लग गया है। ठीक है, और ये दोनों तो आप जानते हैं, अभिकारक हो गए, ये हो गए प्रतिफल। यहाँ तक क्लियर है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आने वाले वीडियो में इसके अगले टॉपिक को पढ़ेंगे। तब तक के लिए बाय।